जिस तरह हमारे शरीर पर तिलों का अर्थ और महत्व होता है ठीक इसी प्रकार हाथ की उंगलियों के नाखुनों पर बने निशानों का भी अपना महत्व होता है खास बात यह है कि निशानों का हम पर प्रभाव इस बात पर निर्भर करता है कि इन पर किस रंग के निशान है अगर आपके अंगुठे के नाखुन पर सफेद रंग का निशान या धबा है तो इसका मतलब होता है कि आपको बातें करना पसंद होगा आप सभी से दिल खुल कर मिलते हैं काला धबा होने का मतलब होता है कि आप अपने साथी से प्रेम में इस कदर मतवाले हो जाते हैं कि कई बार अपराद भी कर बैठते हैं वही अंगूठे पर बैंगनी रंग की निशान का आर्थ होता है कि आपको साप या नजहरीले जानवरों से डर होता है आपको इस मामले में सतरकता बरतनी चाहिए आपको बता दें हाथ की तरजनी उंगली या इंडेक्स फिंगर की नाखोन पर सफेद रंग का निशान है तो यह आपकी अच्छी अमंदनी की और इशारा करता है काला धबा नुकसान का संकेत देता है और बैंगनी रंग का निशान यात्रा की दोरान जीवन संकट का कारक हो सकता है अगर हाथ की मध्यमा उंगली या मिडिल फिंगर की नाखोन पर सफेद निशान है तो जातक के जीवन में यात्राओं का विशेश महतु रहता है काला निशान होने पर किसी ना किसी तरहे का डर जातक को लगातार बना रहता है वहीं बैंगनी रंग का निशान होने पर वाहन से चोट लगने की आश्यंका रहती है अनामकी उंगली और रिंग फिंगर की नाखून पर सफेद रंग का निशान पतिष्ठा दिलाता है काला निशान बदनामी का कारक होता है तथा जामुनी निशान सरजरी का कारक बनता है अगर लिटल फिंगर की नाखोन पर सफेद निशान हो तो जातक को व्यापार में अपार सफलता मिलती है अगर काला निशान हो तो वह आविश्वास और आशाफलताओं से घिरा रहता है अगर इसे निशान का रंग जामनी हो तो किसी ना किसी तरहे का खत्रा जातक को लगातार बना रहता है एक्स्ट नाइन इस्परेच्वल से आकाश की रिपर्ट